Hello everyone, myself Ravindra Kumar Meena, Assistant Professor of Geography. Today we are going to understand and define origin of the earth. BA part प्रथम वर्ष के भौतिक भूगोल का जो पेपर हम पढ़ रहे हैं उसके अंतर्गत आज हम उसकी पहली यूनिट का जो दूसरा पार्ट है पृथ्वी की उत्पत्ति, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। यहाँ पे आपको ये जो ग्रह नज़र आ रहे हैं इसमें सूरज से जो तीसरे नंबर का जो ग्रह है पृथ्वी, हमारी पृथ्वी, उसकी उत्पत्ति के बारे में आज हम पढ़ेंगे। सबसे पहले हम जब पृथ्वी की उत्पत्ति पढ़ते हैं तो हमने पिछले वीडियो में देखा था कि जो सोलर सिस्टम है उसके बारे में हमने पढ़ा कि उसके अंतर्गत आठ ग्रह हैं और उन आठ ग्रहों में से ही एक ग्रह हमारी पृथ्वी है। इन ग्रहों की उत्पत्ति सूरज से ही हुई है। तो उस क्रम में हम देखें कि पृथ्वी सौर मंडल के नौ ग्रहों में से एक ग्रह है। हम पृथ्वी पर निवास करते हैं, इसलिए पृथ्वी का अध्ययन हमारे लिए सभी ग्रहों के अध्ययन से महत्वपूर्ण है। ग्रह अपने आकार और उसका संगठन अर्थात जो तत्व से बने हैं वो उस पदार्थ के तापमान और सूर्य के गिर्द परिक्रमा की अवधि की दृष्टि से एक दूसरे से भिन्न है। अर्थात इनकी बनावट और सूरज के चारों ओर जो परिक्रमा ये करते हैं और इनका जो टेम्परेचर है उसके अनुसार ये आठों ग्रह अलग-अलग प्रकार के हैं। इन भिन्नताओं का मुख्य कारण सूरज से क्रम से इनकी दूरी है। कोई अगर आपसे पूछे कि क्यों डिफरेंट है इन ग्रहों के बीच, तो उसका यहाँ कारण दे रखा है कि वो क्या है, सूरज से दूरी है। जिसमें बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, ये जो चार ग्रह हैं ये सूरज के निकट हैं, जिसके कारण इन्हें हम भीतरी ग्रह के नाम से भी जानते हैं। बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण, जिसमें यम जो पहले प्लूटो हुआ करता था, आजकल ग्रह नहीं है, ये सूरज से दूर हैं और इन्हें हम बाह्य ग्रह के नाम से भी जानते हैं। कुछ ग्रह गैसों के बने हैं जिन्हें गैसीय ग्रह कहते हैं, जिसमें हम देखें कि जो अभी हम पहले देख रहे थे कि जहाँ पे हमने देखा कि बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, ये तो भीतरी ग्रह हैं। इसके अलावा बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण ये गैसीय ग्रह हैं।
और जो प्लूटो है, जिसको अंतर्राष्ट्रीय खगोल संस्था ने ग्रहों की सूची से बाहर कर दिया, जिसे यम के नाम से जाना जाता था, वो एक विचित्र ग्रह है और बर्फ का बना है और जो सर्कल होता है इस प्रकार से उसको भी वो क्रॉस करता है, इसलिए उसे ग्रह की डेफिनेशन से बाहर कर दिया गया। अब हम देखते हैं सबसे पहले कि ओरिजिन ऑफ the earth, कि किस प्रकार से पृथ्वी की उत्पत्ति हुई है। तो यह कहना कठिन है कि पृथ्वी की उत्पत्ति कैसे हुई, क्योंकि ये बहुत पहले हुई है। इस विषय में विभिन्न विद्वानों ने विभिन्न विचार प्रकट किए हैं, अर्थात जितने भी जो विद्वान हुए हैं उन्होंने अपने अपने हिसाब से ये डिफाइन किया है कि ये जो पृथ्वी है वो किस प्रकार से उत्पन्न हुई थी। जिसमें हम प्राचीन समय का इतिहास देखें तो एक समय ऐसा था जब पूरी दुनिया ये मानती थी कि पृथ्वी ही क्या है, सेंटर में है और बाकी के ग्रह इसके चारों ओर चक्कर लगाते हैं। लेकिन पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में जब दूरबीन का आविष्कार हुआ या और नए परिवर्तन हुए तो उससे ये सिद्ध हो गया कि पृथ्वी नहीं है, एक्चुअली क्या है, सूर्य बीच में है और बाकी के ग्रह उसके चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं। तो यहाँ पे अलग-अलग विद्वानों के अलग-अलग मत हैं, लेकिन एक बात तो सत्य है कि अन्य ग्रहों की भांति पृथ्वी की उत्पत्ति भी सूर्य से ही हुई है। हम देखें सबसे पहले पृथ्वी की उत्पत्ति, तो वर्तमान में पृथ्वी पर अन्य ग्रहों की उत्पत्ति के संबंध में पृथ्वी और दूसरे ग्रहों के संबंध में दो संकल्पनाएं प्रचलित हैं, जिसमें एक है अद्वैतवादी संकल्पना। इस परिकल्पना को हम पेरेंटल हाइपोथेसिस के नाम से भी जानते हैं, जिसमें ये बताया गया है कि एक ही तारे से संपूर्ण ग्रहों की उत्पत्ति को स्वीकार किया गया है। अर्थात जो अद्वैतवादी संकल्पना है वो कहती है कि एक ही तारे से जो सभी ग्रह हैं जो बने हैं, जैसे कि इसके समर्थक विद्वान कहते हैं कि सूरज से ही बाकी के आठ ग्रह हैं उनकी उत्पत्ति हुई है। दूसरी संकल्पना है द्वैतवादी संकल्पना। द्वैतवादी संकल्पना के जो विचारक हैं, ये विचारधारा ये कहती है कि इन ग्रहों की उत्पत्ति दो तारों के संयोग से मानी जाती है, इसलिए इसे बाई पेरेंटल हाइपोथेसिस के नाम से भी जाना जाता है। तो वर्तमान समय में ओरिजिन ऑफ अर्थ अर्थात पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित दो संकल्पनाएं, एक है अद्वैतवादी संकल्पना और दूसरी है द्वैतवादी संकल्पना। अद्वैतवादी संकल्पना कहती है कि समस्त ग्रहों की उत्पत्ति एक तारे से हुई है, जबकि द्वैतवादी संकल्पना कहती है कि जो ग्रह हैं उनकी उत्पत्ति दो तारों से हुई है।
अब हम एक एक करके देखें तो सबसे पहले देखते हैं अद्वैतवादी परिकल्पना। तो इसकी जो प्रमुख संकल्पना है उसमें है इमैनुअल कांट की वायव्य राशि संकल्पना, जो बीए पार्ट प्रथम वर्ष के कोटा यूनिवर्सिटी के सिलेबस के अंतर्गत दी गई है। वैसे तो बहुत सारी संकल्पनाएं हैं पृथ्वी की उत्पत्ति की, लेकिन यहाँ पे जो सिलेबस में वो तीन ही संकल्पनाएं हैं पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित। उसमें इमैनुअल कांट की वायव्य राशि संकल्पना, जेम्स जीन की संकल्पना और फिर है ऑटो श्मिट की संकल्पना। तो अद्वैतवादी में से एक है हमारे सिलेबस में कांट की वायव्य राशि संकल्पना। इसी अद्वैतवादी में दूसरी है लाप्लास की निहारिका परिकल्पना। ये लोग कहते हैं, कांट महोदय कहते हैं कि एक वायव्य राशि थी जो इकट्ठा होने से इन ग्रहों की उत्पत्ति हुई, और लाप्लास महोदय कहते हैं कि वो ही वायव्य राशि को इन्होंने यहाँ पे नाम दिया निहारिका, कि निहारिका से इस प्रकार से ये निहारिका इकट्ठी होती गई और ग्रहों की क्या हो गई, इस प्रकार से आगे चल के उत्पत्ति हो गई। तीसरी संकल्पना है जो लॉकियर महोदय की है, उल्कापिंड परिकल्पना। ये कहते हैं कि इन ग्रहों की उत्पत्ति उल्कापिंडों से हुई है। दूसरी है द्वैतवादी संकल्पना। तो इस विचारधारा के अनुसार ग्रहों की उत्पत्ति दो तारों के संयोग से मानी जाती है। इस परियोजना को या परिकल्पना को बाई पेरेंटल हाइपोथेसिस के नाम से जाना जाता है और इससे संबंधित जो सिद्धांत हैं उसमें है ग्रहाणु परिकल्पना, ज्वारीय परिकल्पना, द्वैतारिक परिकल्पना, अंतःतारक धूल परिकल्पना और नवतारा परिकल्पना। इस प्रकार की विचारधाराएं हैं जो द्वैतवादी संकल्पना के अंतर्गत आती हैं। ये विचारक मानते हैं कि जो ग्रह हैं उनकी उत्पत्ति दो तारों से हुई है। अब सबसे पहले हम देखें कि अब तक हम देख रहे थे कि जो पृथ्वी की उत्पत्ति है उससे संबंधित दो महत्वपूर्ण सिद्धांत हैं, तो दोनों हमने देख लिए कि एक अद्वैतवादी, एक द्वैतवादी। अब हम हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग देखें तो उसमें पहला है कि कांट की वायव्य राशि संकल्पना। इसमें हम देखें कि जो जर्मन दार्शनिक थे इमैनुअल कांट, उन्होंने 1755 ईस्वी में न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण के नियमों पर आधारित वायव्य राशि परिकल्पना का प्रतिपादित किया। इनके अनुसार एक तप्त और गतिशील निहारिका से कई गोल छल्ले अलग हुए। अर्थात ये कह रहे हैं कि इस प्रकार से एक निहारिका यूं घूम रही थी और उससे बहुत सारे जो छल्ले थे वो धीरे-धीरे क्या हो गए, अलग हो गए और उससे विभिन्न ग्रहों की निर्माण हुआ या उनकी उत्पत्ति हुई।
किंतु इस सिद्धांत में कांट ने गणित के गलत नियमों का प्रयोग किया, क्योंकि ये सिद्धांत कोणीय संवेग के संरक्षण के नियम का पालन नहीं करता है। अर्थात ये जो सिद्धांत है वो जिस प्रकार से कांट महोदय कह रहे हैं कि ये एक तप्त निहारिका थी, उससे ये दूर हो गए और छल्लों के रूप में और एक एक करके ग्रह बनते गए, लेकिन जब कालांतर में इसकी आलोचना हुई तो विभिन्न दार्शनिकों ने कहा कि जो कणों के मध्य टक्कर उस समय ही हो रही थी, ऐसा क्यों हुआ, इससे पहले और बाद में अब तक टक्कर क्यों नहीं हुई, या कणों के आपस में टकराने से परिभ्रमण गति उत्पन्न कैसे हो गई, जबकि इस प्रकार की परिभ्रमण गति जो ये ग्रह घूम रहे हैं चारों तरफ, वो इस प्रकार की इतनी सी एनर्जी से नहीं हो सकती। यह कोणीय संवेग का जो नियम है उसके विपरीत है। तो हालांकि कांट महोदय ने पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित समझाने की कोशिश की, लेकिन बाद में चल के उनकी क्या हुई, आलोचना। लेकिन यहाँ पे देखो, हम जब भूगोल पढ़ते हैं, भौतिक भूगोल, तो हमें पढ़ते समय ये ध्यान रखना है कि जिस भी दार्शनिक को हम पढ़ रहे हैं, चाहे आगे चल के उसकी आलोचना भले ही हो, लेकिन हमें उस दार्शनिक के साथ ही चलना है, उसे पढ़ना है। कहीं ऐसा नहीं है कि आप कह रहे इसकी आलोचना तो हो ही रही है, फिर इसे पढ़ना क्या है। नहीं, हमें हमारे जो सिलेबस पाठ्यक्रम के अंतर्गत जो दे रखा है, जितने भी दार्शनिक हैं, जितने भी विचारक हैं, उनकी जब परिकल्पना पढ़ते हैं तो हमें उस दार्शनिक के साथ ही हो जाना है, उसके मत के साथ हो जाना है और उसे अच्छे से समझना है। क्योंकि हो सकता है क्वेश्चन इस प्रकार से आए कि इमैनुअल कांट के द्वारा दी गई बाह्य राशि परिकल्पना का आलोचनात्मक वर्णन कीजिए। तो यहाँ पे आपको उसकी जो विचारधारा है उसका वर्णन भी करना है और उसकी आलोचना भी करनी है। दूसरी विचारधारा है ज्वारीय परिकल्पना। इस परिकल्पना का जो प्रतिपादन है वो जेम्स जीन महोदय ने 1919 में किया। इनके अनुसार क्या कहते हैं वो कि सौर मंडल का निर्माण सूर्य और एक अन्य तारे के सहयोग से हुआ है। ये कहते हैं कि देखो, यहाँ पे सूर्य था और यहाँ पे एक और तारा था, कि इस प्रकार से सौर मंडल का निर्माण हुआ है। यह जो तारा था जब सूरज के पास से गुजर रहा था यूं इस प्रकार से, तो इसके जो ग्रेविटी फोर्स था उसने सूरज में एक ज्वार उत्पन्न कर दिया इस प्रकार का।
आगे चल के क्या हुआ कि यह तारा तो अपने पथ पे निकल गया आगे, लेकिन जो ये ज्वार था यहाँ पे जो उत्पन्न हुआ ये अलग हो गया। इसे एक फिलामेंट का नाम दिया है। और ये जीन जेफ्रे महोदय जो कहते हैं कि ज्वारीय परिकल्पना में कि जो ज्वार से ये फिलामेंट अलग हुआ था उससे आगे चल के इस प्रकार से आठ ग्रहों की उत्पत्ति हो गई, जिसमें बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल और बीच के अंदर रह गई ये एस्ट्रॉयड, फिर बृहस्पति, शनि और ये अरुण और ये वरुण। तो सूरज के निकट से इस तारे के आने से सूरज का कुछ भाग ज्वारीय उद्भेदन के कारण फिलामेंट के रूप में खिंच गया और बाद में टूटकर सूरज का चक्कर लगाने लगा। यही फिलामेंट सौर मंडल के विभिन्न ग्रहों की उत्पत्ति का कारण बना। यह परिकल्पना ग्रहों और उपग्रहों के क्रम, आकार और संरचना की क्या करती है, व्याख्या करती है। अर्थात जेम्स जीन्स महोदय कहते हैं कि दूसरे तारे के सूरज के करीब आने से एक फिलामेंट उत्पन्न हुआ और उससे इन ग्रहों की उत्पत्ति हुई है। लेकिन इनके सिद्धांत की भी आलोचना हुई और आगे चल के बी लेनिन महोदय ने कहा कि अंतरिक्ष में तारे इतने दूर हैं कि उनके अंदर इतनी कैपेसिटी नहीं है कि वो कोई ज्वार उत्पन्न कर सके दूसरे तारे पे जाके। दूसरा उन्होंने कहा कि सूरज में ज्वारीय उद्भेदन के उपरांत सूरज के पास आने वाला तारा बाद में पुनः क्यों नहीं आया आज तक, इतने समय के बाद भी। तो इस प्रकार से उनका ये जो ज्वारीय उद्भेदन का सिद्धांत था वो संतोषजनक नहीं रहा और आगे चल के इस सिद्धांत की भी क्या हो गई, आलोचना। ये हमारे पाठ्यक्रम में दूसरी विचारधारा है। और तीसरी है ऑटो श्मिट की अंतःतारक धूल परिकल्पना। इसमें जो रूस के वैज्ञानिक हैं ऑटो श्मिट महोदय, 1943 में यह विचारधारा उन्होंने दी। वो कहते हैं कि ग्रहों की उत्पत्ति गैस और धूल के कणों से मानी जाती है। जब सूर्य आकाशगंगा के करीब से गुजर रहा था, अर्थात आकाशगंगा अलग थी और सूर्य अलग था, ऐसा कह रहे हैं ऑटो श्मिट महोदय। तब उसने अपनी जो ग्रेविटी थी, आकर्षण शक्ति से कुछ गैस, मेघ और धूल के कणों को अपनी ओर आकर्षित किया, जो सामूहिक रूप से सूरज की परिक्रमा करने लगे। अर्थात ये कह रहे हैं कि इस प्रकार का एक आकाश गंगा थी और इस प्रकार से सूरज जब उसके पास से गुजरा तो उसने अपनी ग्रेविटी से यहाँ से धूल के कण और उनको अपनी ओर खींच लिया।
इन्हीं धूल के कणों से पृथ्वी और अन्य ग्रहों का निर्माण हुआ है, किंतु यह सिद्धांत यह बताने में असमर्थ रहा कि सूर्य ने गैस और धूल के कणों को आकर्षित कैसे किया। हालांकि ये कह तो रहे हैं कि ग्रेविटी फोर्स से इन्होंने आकर्षित कर लिया और उससे फिर घनीभूत होके इकट्ठा होके ये जो पृथ्वी और बाकी के अन्य ग्रह हैं उनकी उत्पत्ति हो गई, लेकिन आगे चल के इस सिद्धांत की भी आलोचना होती है। ये कहते हैं इस प्रकार से आप देखो कि यहाँ पे ये सूर्य आपको नज़र आ रहा है और ये जब आता है तो इस प्रकार से ये आकाशगंगा है, इसको अपनी ओर आकर्षित कर रहा है और धीरे-धीरे घनीभूत होके ये यहाँ पे सराउंडिंग में घूमने लगी है। और आगे का दृश्य इस प्रकार से है कि इस प्रकार से इन ग्रहों की उत्पत्ति हो गई है और ये धूल के कण मेघ थे जो इकट्ठा होके ग्रह बन गए और फिर सूरज के चारों ओर परिक्रमा करने लगे और इसी क्रम में पृथ्वी की भी उत्पत्ति हो गई। लेकिन इसकी, इन सिद्धांत की भी आलोचना होती है। आगे चल के कुछ वैज्ञानिक कहते हैं कि गैस, धूल और मेघ आदि की उत्पत्ति अंतरिक्ष में कैसे हुई, इसके बारे में ऑटो श्मिट ने कोई आधारभूत सिद्धांत नहीं हुआ, नहीं दिया। अर्थात हम जब पढ़ रहे हैं कि सौरमंडल ब्रह्मांड की उत्पत्ति, तो ऑटो श्मिट महोदय ये कह रहे हैं कि एक आकाशगंगा थी, लेकिन वो ये नहीं बता पा रहे कि आकाशगंगा कहाँ से आई थी। दूसरी आलोचना ये हुई कि इसकी उपस्थिति अंतरिक्ष में है, इसका भी स्पष्टीकरण ऑटो श्मिट ने संतोषजनक नहीं दिया। गैस और धूल के कण आदि सूरज की ओर आकर्षित क्यों हुए, इसका स्पष्टीकरण ऑटो श्मिट महोदय नहीं कर पाए। लेकिन फिर भी इन आलोचनाओं के होते हुए भी ऑटो श्मिट के धूल का जो सिद्धांत है उसने सौरमंडल की कुछ समस्याओं को सॉल्व कर दिया, जिसमें हम देखें कि सूर्य और ग्रहों के कोणीय आवेग में जो अंतर होना स्वाभाविक है, क्योंकि ग्रहों की उत्पत्ति सूर्य से नहीं बल्कि धूल के कणों से हुई है। सूर्य के नज़दीक स्थित ग्रह भारी पदार्थों से तथा दूर स्थित ग्रह हल्के पदार्थों से निर्मित है। यह बात इस सिद्धांत द्वारा प्रतिपादित होती है। तो ये आपके जो पाठ्यक्रम है फर्स्ट ईयर का भौतिक भूगोल का, उसके अंदर जो पृथ्वी की उत्पत्ति के तीन सिद्धांत हैं, उसमें इमैनुअल कांट की बाह्यराशि परिकल्पना और जीन और जेफरी की ज्वारीय परिकल्पना और ऑटो श्मिट की अंतःतारक धूल परिकल्पना, ये तीनों सिद्धांत यहाँ दिए हुए हैं और ये पूरे होते हैं। Thank you. Next part के अंतर्गत हम पृथ्वी की जो आंतरिक संरचना है उसका अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।